नमस्ते सभी को और सभी का बहुत बहुत स्वागत है नेचर ऑल के इनिशिएटिव डिटॉक्स योर होम। जैसे कि सभी को पता है, इस जर्नी में हम हर महीने एक मीट रखते हैं और अपने घर को केमिकल फ्री करने का छोटा सा प्रयास, छोटे छोटे कदमों से हर महीने अपने घर में कुछ बदलाव लेकर आना और केमिकल वाले प्रोडक्ट को नेचुरल प्रोडक्ट से रिप्लेस कर देना। तो ये जर्नी कर देना। तो ये जर्नी ऐसे ही चलती है। तो इस महीने हम सीखने वाले हैं, काफी लोग ग्रुप में ऐसे हैं जो बायो एंजाइम बना रहे हैं, लेकिन बायो एंजाइम को कैसे अलग-अलग जोन पे आप यूज कर सकते हो, ये लेकर काफी लोगों को कंफ्यूजन रहता है। तो आज हम बायो एंजाइम से कैसे स्किन केयर हो सकता है, कैसे आप स्किन केयर प्रोडक्ट बना सकते हो।
है हमारा बायो एंजाइम का स्किन पे यूजेस उसके ऊपर है। तो आप सभी का स्वागत है और आज का सेशन लेने के लिए हमारे बीच स्पीकर हैं शिवी गोयल जी। शिवी गोयल, तो हम आगे बढ़ते हैं और हम शिवी जी को बुलाएँगे। शिवी गोयल जी, आपका स्वागत है।
मैं आप सभी को नमस्ते करती हूँ और बहुत तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ कि आप सभी लोगों ने अपना बहुत कीमती समय निकाला और ज्वाइन किया इस सेशन को। और आगे आप जान पाएँगे आज कि किस तरीके से बायो एंजाइम हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगी कि बहुत से लोग इस ग्रुप में ऐसे जुड़े हैं जो बायो एंजाइम ऑलरेडी जानते हैं, उसका इस्तेमाल स्किन पर, घर की क्लीनिंग पर, गार्डनिंग में कर रहे हैं, लेकिन कुछ लोग ग्रुप में ऐसे भी हैं जो बायो एंजाइम नहीं जानते हैं, तो उसमें थोड़ा सा हम रोशनी डालेंगे। तो आज ये स्किन के बारे में है थोड़ा सा डिटेल उसका, और बायो एंजाइम जो नहीं भी जानते हैं तो उनके लिए एक नया इंट्रोडक्शन होगा। और सबसे पहले मैं स्टार्ट करना चाहूंगी पूर्णिमा जी को थैंक्स करके, क्योंकि पूर्णिमा जी के ही जरिए मैं नेचर ऑल से ग्रुप से जुड़ी थी और टू टू थाउजेंड ट्वेंटी में मेरा जर्नी स्टार्ट हुई थी, जब मैंने पहली बार पूर्णिमा जी के ग्रुप को ज्वाइन किया था। और तब मैंने धीरे धीरे सीखा था कि कैसे अपनी लाइफ में छोटे छोटे चेंजेस करके हम अपनी लाइफ को धीरे धीरे उस प्लेटफॉर्म पे लेके जा सकते हैं, ताकि हम अपनी लाइफ को और प्रकृति के लिए बहुत हम क्या कर सकते हैं जिससे हमारा भी फायदा हो और साथ में प्रकृति का भी फायदा हो। तो वो एक दिन में चेंजेस नहीं आते हैं, उसमें सालों लगते हैं। तो वो प्लेटफॉर्म जो है मुझे पूर्णिमा जी के यहाँ से मिला, वहां से मुझे बहुत सारी लर्निंग्स मिली किस तरीके से हमको सस्टेनेबल लाइफ को अप्लाई करना चाहिए। और आज बायो एंजाइम एक इतना बड़ा सभी की नॉलेज में आ गया है प्रोडक्ट की, सब उसको अपना रहे हैं, यूज कर रहे हैं। और उसी तरीके से हम अब मैं आगे अपना पीडीएफ स्टार्ट करती हूँ, फिर आपको समझाती हूँ कि कैसे उसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
ये मेरा बीच में डिस्कनेक्ट हो गया था। सीवी का मैं छोटा सा इंट्रो करा दूँ आप सबके साथ। सीवी गोयल, सीवी काफ़ी टाइम से हमसे जुड़ी है और हमारे ग्रुप की बहुत प्यारी मेंबर है। और सीवी सीवी किरतपुर से बिलोंग करती है और सीवी ने अपनी जर्नी स्टार्ट की 2012 में, जब उसने पहली बार खाद बनाना सीखा। फिर थोड़ी बहुत उसने अपनी फ़ार्मिंग स्टार्ट की, घर पर कैसे सब्ज़ियाँ उगा सकते हैं। और जब 2016 में उसने सब्ज़ियाँ उगाना स्टार्ट किया, पहली बार इसको टेस्ट किया, तब उसे समझ में आया कि ऑर्गेनिक का जादू क्या होता है। तो सीवी ने अपना एक you YouTube channel start किया Organic Aroma के नाम से। अभी सीवी का एक WhatsApp group भी है, I love nature, जिसमें काफ़ी लोग जुड़े हैं और सीवी काफ़ी सारे सेशंस भी कंडक्ट कर चुकी है और लोगों को बायोएंजाइम के बारे में बताती हैं और प्रेरित करती हैं। कोई भी चीज़ जब हम सीखते हैं, जब तक हम खुद उसे इम्प्लीमेंट नहीं करते, अपने अनुभव में नहीं लाते, आपका कॉन्फिडेंस भी नहीं आता, आप लोगों तक वो चीज़ें पहुँचा नहीं सकते। सीवी ने बायोएंजाइम को लेकर काफ़ी सारे एक्सपेरिमेंट किए अपने घर पर, अपने स्किन पर, अपने गार्डनिंग में। उसको लेकर सीवी का बहुत सारा एक्सपीरियंस रहा है, तो उन्हीं एक्सपीरियंस को लेकर सीवी हमें बहुत कुछ देने वाली है। तो आप सभी ज़रूर जुड़े रहें और आने वाले समय में हम काफ़ी कुछ बायोएंजाइम को कैसे आप घर पर यूज़ कर सकते हैं, कैसे गार्डनिंग में यूज़ कर सकते हैं, कैसे अपने स्किन पर, अपने हेयर्स पर बहुत कुछ सीवी के पास देने के लिए है। तो सभी कोई जुड़े रहे और सीवी आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के सेशन में। ओवर टू you CV.
सभी लोगों से पहले एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि सभी जो हो सके अपना वीडियो ज़रूर ऑन रखें, ताकि हम उन लोगों से कनेक्ट कर पाएँ और वो हमसे कनेक्ट कर पाएँ कि किस तरीके से जो है आप बायो एंजाइम को अपने जीवन में उतार सकते हैं। तो अगर आप चाहें तो अपने वीडियो ऑन कर सकते हैं ताकि आपको सेशन समझने में और देखने में आसानी हो। चलिए, पहले तो उन लोगों को मैं ये बता देती हूँ कि बायो एंजाइम क्या होता है। जो लोग नहीं जानते हैं, नहीं बनाते हैं बायो एंजाइम के बारे में। बहुत छोटा सा इंट्रोडक्शन दूँगी ताकि आपको बहुत फटाफट फटाफट समझ में आ जाए। बायो एंजाइम जनरली क्या होता है कि बहुत सारे हम पील्स लेते हैं, उनको जैगरी डाल के, गुड़ डालकर, उसको हम पानी डालकर फर्मेंट करने के लिए रख देते हैं थ्री मंथ्स के लिए। तो उन थ्री मंथ्स में उसमें जो मिरेकुलस एक्टिविटीज़ होती हैं, उसमें जो माइक्रोब्स होते हैं, जो बैक्टीरिया होते हैं, वो मल्टीप्लाई होते हैं।
और मल्टीप्लाई होने की वजह से वो इतने ज़्यादा हमारे एनवायरनमेंट के लिए हेल्दी हो जाते हैं कि वो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल बन जाते हैं। और उन्हीं बैक्टीरिया की वजह से वो बायो एंजाइम एक सुपर एंजाइम बन जाता है। इसको जनरली हम गार्बेज एंजाइम भी बोलते हैं, क्लीनिंग एंजाइम भी बोलते हैं, मिरेकुलस एंजाइम भी बोलते हैं, बहुत नामों से इसको जाना जाता है। और इसका लोग इस तरीके से इसको इस्तेमाल करते हैं, इसको थ्री मंथ्स बनने में लगते हैं बेसिकली। इसलिए बायो एंजाइम एक ऐसी चीज है कि जो इसके अंदर बैक्टीरिया जनरेट होते हैं उस थ्री मंथ्स में, उससे जो है इसकी जो फॉर्मेशन है वो इतनी अच्छी हो जाती है कि ये हर जगह बहुत मिरेकुलसली काम करता है, चाहे वो हमारा गार्डन हो, चाहे हमारा एनवायरनमेंट हो, चाहे हमारा हाउस हो, क्लीनिंग हो। जो हम यूज करते हैं बायो एंजाइम अपनी बॉडी पे, फिर वो ड्रेनेज के जरिए हमारे एनवायरनमेंट में जाता है तो वो उसको भी क्लीन करता है। तो इसलिए ये इतना ज्यादा अच्छा है उस माइक्रोबियल एक्टिविटीज की वजह से। तो इसलिए बायो एंजाइम इतना ज्यादा आजकल पॉपुलर हो रहा है फॉर नेचर लवर्स, जो वाकई में चाहते हैं कि मैं केमिकल्स छोड़ के सिर्फ नेचर से रिलेटेड जो है चीजें अपनाऊं, तो बायो एंजाइम उनको बनाना बहुत जरूरी है। ओके, ये एयर भी प्योरीफाई करता है, ये हमारा ग्राउंड लेवल ठीक करता है और बहुत सारी ऐसी पॉल्यूटेड चीजें हैं जिनको वो क्लीन करता है ग्रेजुअली, स्लोली स्लोली। कहते हैं कि one litre bio enzyme thousand litre of bio water को ट्रीट कर देता है, उसको प्योरीफाई करता है, इसलिए ये इतना अच्छा है। और अगर हम उसको अपने घर के हर चीज में इंकॉर्पोरेट कर लें तो वो कितना अच्छा है। और इसको बनाने वाली जो लेडी थी वो थी डॉक्टर रोसोकोन, जिन्होंने इसको इन्वेंट किया था और उसके लिए भी उनको बहुत सारे अवार्ड्स मिल चुके हैं। देखिए इसको बनाते कैसे हैं। इसको बनाने का एक सबसे सिंपल तरीका है कि आपको 100 ग्राम गोल्ड लेना है। जो लोग नहीं जानते हैं अपना इसकी जो मेजरमेंट है वो आप उसको नोट डाउन कर लें ताकि आपको आसानी रहे बनाने में। 100 ग्राम आपको जगरी लेना है, 300 ग्राम आपको पील्स लेने हैं और वन लीटर वाटर लेना है और फिर उसको थ्री मंथ्स के लिए आपको रख देना है। और उसमें जो वन मंथ में जो गैस फॉर्मेशन होती है उसको आपको डेली ओपन करना है और फिर उसको वापस बंद कर देना है। तो ये आपका थ्री मंथ्स के अंदर बायो एंजाइम रेडी हो जाएगा। लेकिन अगर आप लीफ से बना रहे हैं तो अभी आपको सेम ही प्रोपोर्शन लेना है।
आप चाहे पील्स मिक्स करके बनाएं, लीफ के साथ मिक्स करके बनाएं या सेपरेट सेपरेट बनाएं, that you have to take 300 grams of आपके पील्स और लीफ और 100 ग्राम जैगरी और 1 लीटर वाटर। और फिर इसको आपको प्लास्टिक के कंटेनर में बनाना है और इसको शेड में रखना है बिफोर मेकिंग, आफ्टर मेकिंग। आपको कभी भी इसको डायरेक्ट सनलाइट में नहीं रखना है। फिर उसके बाद आपका ये एंजाइम रेडी हो जाता है। बहुत सिंपली है, बहुत इफेक्टिव है, कॉस्ट इफेक्टिव है और इतना आसान है बनाना इसको, और इसके रिजल्ट बहुत अच्छे हैं।
सिवी, किसी ने लिखा है आप दोनों लैंग्वेज कवर करो, हिंदी और इंग्लिश। काफी लोग हैं जो खाली हिंदी नहीं समझ रहे।
Okay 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 okay, I will try my best. Okay, let's we understand what kind of skin we have. We have normal, dry, oily and combination. आपके जनरली हम जनरली कैसे करते हैं कि हमको पता ही नहीं होता हमारी स्किन क्या है, और कई बार पता भी होता है लेकिन उसका सोल्यूशन हमको समझ में नहीं आता है। We don't know how to apply the cream, the shampoo, the body enzyme, the that face wash, hand wash. We don't know actually कि we what we should select in the market कि we should apply on skin and it will give a miraculous result. So first we understand what is the human skin. हम सबसे पहले ह्यूमन स्किन को समझेंगे कि ये हमारे जो पोर्स होते हैं, हमारे स्किन में जो पोर्स होते हैं, इसमें ये सब लेयर्स होती हैं। First layer is epidermis, second layer is derma, third layer is hypodermis. ये ऐसे तीन लेयर में हमारी स्किन डिवाइडेड होती है। जो ये टॉप लेयर होती है इसको हम देख सकते हैं आराम से। इसके इसमें ये छोटे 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 छोटे, मैं स्किन को थोड़ा सा ये जूम हो, ये देखिए, ये देखिए आपको छोटे छोटे ये pores, you can see the pores over your skin, so many pores are there. So जब हम कोई भी chemical product like cream, body wash, hand wash and face wash, shampoo, कुछ भी हम अप्लाई करते हैं अपनी स्किन पे, तो वो हमारी पोर्स के जरिए हमारी स्किन में एब्जॉर्ब होता है। ये स्किन का एक नेचुरल फंक्शन है। फिर उसके बाद वो हमारे अंदर ग्लैंड्स में जाता है और फिर उसके बाद वो हमारी जो वेन्स हैं उनमें, ब्लड वेन्स हैं, जो स्ट्रीम्स हैं, उनमें मिल जाता है वो प्रोडक्ट। और कई बार जो क्या होता है, हम सोचते हैं कि हमें कोई समस्या आई है स्किन की, किस वजह से आ गई। हम ये सोच के परेशान हो जाते हैं कि हमने कुछ ऐसा नहीं लगाया और हमें एक समस्या आ गई। तो हम जो कुछ भी अप्लाई करते हैं अपनी स्किन पे वो यहाँ से एब्जॉर्ब होता है। Whatever we apply on our skin, it absorbed by this top layer of our skin. This is called epidermis. And that's why if we apply any chemical on our skin, so it give reaction, rashes, and many health issues. And you know very well.
चलिए अब हम समझते हैं ड्राई स्किन। ड्राई स्किन क्या होती है? ड्राई स्किन आप समझते हैं पैची, बहुत ज्यादा इरिटेशन, रैशेस, और उसमें इतने सारे दिक्कत आती है, बार बार हम उसमें एप्लीकेशन देते हैं क्रीम का, और बहुत सारे कभी कुछ कभी कुछ हमें सन सन डैमेज से बचना पड़ता है ड्राई स्किन वालों को। और ड्राई स्किन का इक्वल टू होता है सेंसिटिव स्किन। अगर हमारी ड्राई स्किन है तो it means it is sensitive. हम कोई भी मार्केट से प्रोडक्ट उठाकर अपनी स्किन पे उसको यूज नहीं कर सकते, क्योंकि वो उस पर रिएक्शन देगी। कई बार हम कोई भी फेस वॉश या बॉडी वॉश या क्रीम कुछ भी हम लाते हैं मार्केट से, हम जनरली जब उसको अप्लाई करते हैं तो वो एक रिएक्शन कई बार देता है, कई बार नहीं देता है। कई बार स्किन को नहीं समझ में आता है तो वो रिएक्शन नहीं भी देती है, और कई बार बहुत सारा उसमें रिएक्शन होता है। तो वो इसलिए होता है, ये मैं आपको समझाती हूँ कि वो रिएक्शन क्यों होता है। हमारे जो बॉडी में से और हमारे स्किन में से एक ऑयल निकलता है जिसको बोलते हैं सेबम, स्किन ऑयल। वो जब वो बाहर रिलीज होता है वो प्रोटेक्शन देता है हमारे स्किन को, जिससे बैक्टीरिया फॉर्मेशन कम होती है और इसी वजह से स्किन प्रोटेक्टेड रहती है, आपकी जो है सन डैमेज नहीं होएगी, दुनिया भर की ऐसी जो प्रॉब्लम्स आती हैं स्किन को लेके वो कुछ भी नहीं होएगी। इसीलिए हमें स्किन को प्रोटेक्ट रखना बहुत जरूरी है। उसके लिए हम बहुत सारी क्रीम लेकर आते हैं, बहुत सारे ऐसे सब सामान लेकर आते हैं ताकि वो उससे बची हुई रहे, लेकिन फायदा कुछ नहीं होता। Skin dry and dry and dry होती चली जाती है। और बहुत सारे हम रीजन है, जैसे एनवायरनमेंट, सनलाइट, बहुत सारे रीजन है। आपकी स्किन कोल्ड एयर चल रही है तो ड्राई हो जाती है, और हवा बहुत जब चलती है तो स्किन आपकी ड्राई हो जाती है। When you repeated washing your skin, especially with soap and with uh, face wash, so it will give a lot of dryness. So that's why आपकी स्किन एक रिएक्शन देती है फॉर ड्राई स्किन की तरफ, और वो सेंसिटिव भी हो जाती है। तो इसलिए आपको हमेशा ये ध्यान रखना चाहिए कि अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आपको ज्यादा केयर की जरूरत है। ओके, नेक्स्ट हम जाते हैं ऑयली स्किन। ऑयली स्किन क्या होती है? ऑयली स्किन में जो हमारा ऑयल ग्लैंड्स होते हैं जिसको सीबम बोलते हैं, अगर आप ध्यान से देखेंगे ये ये हमारे जो हेयर लेंथ है इसके बराबर में ये ग्लैंड होता है, ये यहाँ से जो है सिक्रेशन होता है ऑयल का, ये हमें प्रोटेक्शन देता है। लेकिन जब ये ओवर हो जाता है हमारे स्किन में, तब हमारी स्किन ऑयली होती है।
और उसके लिए हम भी हम वही यूज़ करते हैं सोप एंड दुनिया भर की चीज़ें, ताकि उसके हमारी ड्राई रहे और उसको बैलेंस किया जा सके। पर रिज़ल्ट नहीं आता है, फिर भी लोगों के एक्ने होते हैं। जिनकी ज़्यादा स्किन, ज़्यादा ऑयली स्किन है, ज़्यादा एक्ने, और जिनकी ज़्यादा ड्राई स्किन है, उनकी तो पता नहीं क्या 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 होता है। मैं खुद ड्राई स्किन वाली हूँ, मैं बहुत ज़्यादा फेस किया है ड्राई स्किन को लेके, तो ड्राई स्किन वालों की तो और बड़ी प्रॉब्लम्स रहती हैं। और जितना हम इसको बैक्टीरिया फॉर्मेशन भी बहुत ज़्यादा होता है, जब हम ये ग्लैंड सिक्रेशन ज़्यादा होता है ऑयली स्किन में, तो बैक्टीरिया को वो खाना मिलता है खाने के लिए, वहाँ पर वो ब्लॉक्ड हो जाते हैं पोर्स, तो जिसकी वजह से हमारी स्किन हमें समझ में नहीं आती हम उस पर क्या लगाएँ। तो हमें कोशिश करना चाहिए कि हम जब भी मार्केट में प्रोडक्ट्स खरीदने जाएँ, थोड़ा सा उसको रीड आउट करें और try to be make at home, घर पे कोशिश करें बनाने की चीजों को बाहर से खरीदने की जगह। चलिए अब समझते हैं पीएच लेवल, हमारी स्किन का पीएच लेवल क्या होता है। और इसको बोलते हैं इसके जो साइंटिफिक लैंग्वेज है उसमें इसको बोलते हैं परसेंटेज ऑफ हाइड्रोजन मॉलिक्यूल्स। और पीएच लेवल जनरली स्किन का बताना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन आप समझ सकते हैं कि वो पीएच लेवल क्या होता है। ज़ीरो से लेके सिक्स तक हमारी जो स्किन है या पीएच लेवल जिसको कहा जाता है वो एसिडिक होता है। सेवन is neutral, जो हमारा वाटर है, हम जो पानी पीते हैं वो न्यूट्रल कैपेसिटी में आता है। और एट टू फोर्टीन जो आता है वो आता है एल्कलाइन। तो ये पीएच मीटर होता है, इससे मापा जाता है कि आप किस तरीके से अपने प्रोडक्ट्स को माप सकते हैं। पर शॉकिंग कुछ न्यूज ऐसी है कि मैं कुछ प्रोडक्ट्स का पीएच लेवल देखने बैठी, वो समझ में ही नहीं आया, उसने कोई रिएक्शन नहीं दिया। मैंने लिटमस पेपर से उस उन मार्केट के जितने भी प्रोडक्ट्स थे उनका पीएच लेवल जानने की कोशिश करी, पर there is no reaction, that's blank, paper was blank. I was totally shock कि वो कुछ तो उसका रिजल्ट आए, एसिडिक आए या एल्कलाइन आए, पर उसका कोई जो है रिजल्ट नहीं आया। तो ये बहुत शॉकिंग चीज है कि हम किसी चीज को मापना चाह रहे हैं पर उसमें पता ही नहीं चल रहा है कि वो क्या है, ऐसा उसमें क्या इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं कि हम उसको मेजर भी नहीं कर सकते हैं। ये आगे हाँ, हो गई, हो गई।
अब जैसे बायो एंजाइम का जो पीएच वैल्यू होता है, वो थ्री से लेके सिक्स के बीच होता है। किसी का थ्री होता है, थ्री भी नहीं होता, फोर होता है जनरली। फोर से लेके सिक्स के बीच होता है, जो हमारी स्किन के अकॉर्डिंग है बायो एंजाइम का पीएच। हमारी स्किन का भी पीएच लेवल 3.5 से 6.5 तक होता है। Head to toe, head to toe our pH level is 3.5 to 6.5, not more than that. और हाँ, जो bio enzyme pH level is also 4 to 6, it's nearby almost. So the nature what gives us, it's according to our skin, but what we have purchased from market, it's not for our skin. तो ये चीज बहुत ध्यान देने की जरूरत है कि हम जो मार्केट से चीजें लाते हैं वो हमारे स्किन के लिए नहीं है। जो चीजें हमें नेचर ने दी है वो हमारी स्किन के लिए है। तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम घर पर सामान बनाएँ जिससे जो है हमारी स्किन का और अच्छा पीएच लेवल हो जाए। हम्म, चलिए अब ये समझते हैं पीएच लेवल्स। पीएच लेवल्स क्या होते हैं? जब हमारी जीरो से लेके थ्री तक स्किन होती है तो वो एसिडिक जोन में आती है, और जिनकी स्किन बहुत ऑयली, बहुत जिसमें पिंपल्स, ड्राई वो रहता है, हर समय ऑयल रहता है, उनको वॉश करना पड़ता है फ्रिक्वेंटली, दिन में three times, four times. So who the person who has oil all the time, they washing all the time, it means they have oily skin, उनकी ऑयली स्किन है। ये फर्स्ट उनका एक वो इस तरीके से समझ सकते हैं कि उनकी स्किन ऑयली है। और जिनकी स्किन बहुत ज्यादा रिंकल्स, एजिंग, ड्राइनेस, डलनेस, एक बार उन्होंने चेहरा धो लिया तो ऐसा लगता है दिन में तीन तीन बार वो क्रीम एप्लीकेशन करें या ऑयलिंग लगाएँ चेहरे पे, ऑयलिंग लगाते हैं तो दाने आ जाते हैं। मतलब कोई ना रास्ता इधर है ना रास्ता इधर है। मैं खुद उस भुक्त भोगी हूँ उस चीज की कि मैं ऑयल लगाती थी तो दाने आते थे, ऑयल नहीं लगाती थी तो स्किन बहुत ड्राई रहती थी। तो इसलिए बहुत ड्राई स्किन वालों के लिए बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होता है। और एट से लेके ये ट्वेल्व तक आपकी स्किन ड्राइनेस में आती है, sensitive, redness, inflammation, sun damage, wrinkles, ये सब ड्राई स्किन की पहचान है। और जिनकी मीडियम स्किन होती है उनकी समटाइम्स एल्कलाइन लेवल पे जाती है, समटाइम्स एसिडिक लेवल पे जाती है। पर जो हमारी परफेक्ट स्किन जो बैलेंस होता है वो होता है 4.5 से 6.5, जो हमारा परफेक्ट बैलेंस स्किन जो कहा जाता है, और वो हमें सिर्फ और सिर्फ बायो एंजाइम से मिलता है, परफेक्ट बैलेंस। इसलिए ये हमारी स्किन के लिए इतना अच्छा है कि हमको आ, ऐसा लगता है कि धीरे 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 स्किन इतनी अच्छी हो गई है, इतनी सॉफ्ट हो गई है, इतनी मॉइस्ट हो गई है कि कुछ लगाने की जरूरत ही नहीं है, इतना ज्यादा उसमें जो है फायदा हो जाता है। जो लोग चाहते हैं इनके स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ताकि उनको एक नॉलेज में रहे कि हमारे स्किन का क्या पीएच लेवल होता है, हम ऐसे कैसे उसको समझ सकते हैं। ये देखिए, ये मेरी स्किन है, ये आ, पहले की स्किन है जो इतनी डैमेज हो गई थी because of using soap face wash और मेरी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई थी ओपन पोर्स हो गए थे ड्राई पिंपल्स बहुत आते थे और उसमें स्पॉट्स बहुत रह जाते थे और it's becoming dull and dull and damage और आफ्टर जस्ट सिक्सटी डेज़ ये जस्ट आफ्टर सिक्सटी डेज़ की पिक्चर है जो मैंने एक ली थी, जिसमें आपको थोड़ा बहुत चेंजेस इसमें दिख रहे हैं कि उसमें एक ब्राइटनेस दिख रही है, जो पिंपल्स आ गए हैं यहाँ, वो उनमें चेंजेस दिख रहे हैं, दाग कम हो गए हैं। तो ये just because of bio enzyme application और जिसमें मैंने बायो एंजाइम बहुत वास्ट लेवल पे स्टार्ट नहीं किया था just for little application every day एक कॉटन में जरा सा लिया और थोड़ा सा फेस पे लगाया तो उससे जो है वो स्किन धीरे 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 सॉफ्टर साइड होनी शुरू हो गई। और साबुन का आप देख सकते हैं यहाँ क्या हाल है, नाइन टू टेन पीएच। मतलब हमारे जितने भी मार्केट में सोप आते हैं, जितने भी हमारे बॉडी वॉश आते हैं, उन सबका पीएच लेवल, फेस वॉश आते हैं, सबका नाइन टेन इलेवन तक पीएच लेवल होता है, जो हाईली एल्कलाइन होता है। और हमारी स्किन क्या है? हमारी स्किन है हाईली एसिडिक, मॉडरेट समझ लीजिए, फोर टू सिक्स हमारी स्किन का जो है। तो इस वजह से हमारी स्किन डैमेज हो जाती है। This is the first reason only कि हमारी स्किन जो है डैमेज होती है। ये इतना आपको ये चीज समझ में अब धीरे धीरे आ जाएगी कि मार्केट के प्रोडक्ट्स हमारी स्किन को इतना ड्राई और डैमेज क्यों कर देते हैं और जिसकी वजह से हमारी स्किन एसिडिक होती चली जाती है, वो सॉरी एल्कलाइन होती चली जाती है, और जिसकी वजह से हम कुछ भी एप्लीकेशन करते हैं, कितनी भी क्रीम लगाते हैं, कितने भी सब सामान लगाते हैं, वो काम नहीं करता है। और देखिए, ये है मार्केट के कुछ प्रोडक्ट्स जिनका मैंने पीएच लेवल निकाला था। ये हमारा हैंड वॉश है जिसका पीएच लेवल नाइन है। ये ऑल पर्पस क्लीनर है जिसका पीएच लेवल इलेवन है, जिसको हम इजीली अपने पोचे में यूज करते हैं और जनरली स्लैब पे यूज करते हैं और बाकी चीजों में यूज, उसमें तो केमिकल्स भी हैं। क्लीनिंग वो करते अच्छा है, but gives lots of bad gases and fumes goes into our lungs, it's very harmful for them. So whenever we use these kind of project, it's completely dangerous and hazardous. मतलब it's really uh, devastated for our skin, our body, health and for the nature also. तो हमें ये सब प्रोडक्ट्स को धीरे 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 आपको इसको अवॉइड करना चाहिए। मैं ये नहीं कहती आपको कि आप एक ही दिन में सारे प्रोडक्ट्स बदल डालें, एक दिन में कुछ भी चेंजेस नहीं होता है, सालों लगते हैं। आपको जो प्रॉब्लम है मैं ये कहना चाहूँगी, आपको जो प्रॉब्लम है, मान लीजिए आपको हेयर फॉलिंग का प्रॉब्लम है, या आपको स्किन का प्रॉब्लम है, या आपको हैंड रैशेज हैं, या आपको बॉडी में कोई रैशेज है, उस टाइप की कोई प्रॉब्लम, सबसे पहले वो एक प्रोडक्ट आप चेंज करिए। सिर्फ एक प्रोडक्ट। मैं आपसे ये नहीं कह रही हूँ कि आप सारे प्रोडक्ट बदल डालिए एक दिन में, आप कंफ्यूज हो जाएँगे, आप समझ नहीं पाएँगे। सिर्फ एक प्रोडक्ट आप चेंज करिए और उसको बायो एंजाइम से बनाइए, और मैं डेफिनेटली आपको बोलूँगी आप वापस उसको बनाएँगे। ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप उस प्रोडक्ट को वापस नहीं बनाए। बस कंडीशन ये है कि you will not give application of any soap, market soap and any body wash. You have to give application completely 100% with bioenzyme, not with market product. So guarantee will give your by skin only. I will give you guarantee, not. But when you give application, आप अपनी स्किन पे लगाएँगे, आपकी स्किन आपको बताएगी। मैं आपको एक ऑलमोस्ट ऐसा बताती हूँ कि जब आप बायो एंजाइम का कंप्लीट प्रोडक्ट एक महीना या दो महीना यूज करेंगे, तो उसके बाद जब आप वापस साबुन जाएँगे, आपकी स्किन डिनाई कर देगी, I don't want this, what is this, I don't want this, I want the same last one that you were using bio enzyme, because it understand. तो आपको थोड़ा सा अपने आप को समय देना होगा, एक प्रोडक्ट से स्टार्ट कीजिए और आप उसको धीरे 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 वहन आपको समझ में आने लगेगा कि it's very good for your skin. So you can go for second, then third, then fourth. Clorox को आप बहुत अच्छे से जानते हैं, ये सब मोबी क्लीनर है, ये सब जितने भी क्लीनर्स हैं, फेरी, ये बर्तन साफ करने का जितने भी डिशवॉशर हैं, they are totally very very negative pH. इनका पीएच इतना ज्यादा खराब है कि अगर ये आपकी स्किन पे लग जाए, अगर किसी को स्किन एलर्जी है तो वो सुपर डुपर प्लस हो जाएगी। और ये मैं इसकी स्वयं भुक्तभोगी हूँ, इसीलिए मैं इतना प्रमोट करती हूँ बायो एंजाइम को कि आप जो है बायो एंजाइम को अपनी स्किन के लिए और एनवायरनमेंट के लिए जरूर यूज करें। अब देखिए हमारे प्रोडक्ट्स में ऐसा क्या-क्या होता है केमिकल प्रोडक्ट्स में जो हमारी स्किन को नुकसान करता है बहुत ज्यादा। वो हमारी स्किन को बहुत ज्यादा नुकसान इसलिए करता है क्योंकि उसमें एक सोडियम लॉरिल सल्फेट करके होता है जो फॉर्मिंग क्रिएट करता है, जिससे हमें अच्छा लगता है। बहुत ज्यादा फॉर्मिंग होएगा तो हमको मजा आता है कि यार इट्स वेरी गुड प्रोडक्ट, लेकिन उसका सबसे बेस्ट रिप्लेसमेंट है रीठा। और आप जानते हैं, आप ये चीज आपको जान के बहुत अच्छा लगेगा कि जो हमारे स्किन का परफेक्ट पीएच लेवल है वही रीठा का पीएच लेवल है, सेम। हम्म, अभी अभी मैं बताती हूँ।
और मतलब किस किस तरीके से हमारी नेचर ने हमको एक ऐसा नेचुरल सुपरनेट दिया हुआ है जिसकी वजह से हम अपनी क्लीनिंग कर सकते हैं। रीठा is also antibacterial वो मतलब सब कुछ है उसके अंदर। और it's best for our skin not good it's best it's miraculous result Reetha. और I used to live in Saudi Arabia now I am in India so I used to carry with me because it was very expensive or not easily available in Saudi Arabia. So I used to carry with me almost 1 kg, 2 kg. And when I got experiment with Reetha, it's really miraculous result with Reetha. Skin loves, loves, not like it, skin loves of Reetha. When you apply Reetha on your skin, it's love that. तो इसलिए मैं आपको ये जितने भी कंपोनेंट्स हैं फ्रेग्रेंस हमारे केमिकल्स में पड़ते हैं सोडियम लॉरिल सल्फेट है, ये आप जब भी आप केमिकल खरीदने जाएँगे, कोई प्रोडक्ट खरीदने, उसके पीछे आप पढ़ के ज़रूर देखिएगा, उसमें ये सब मेंशंस होते हैं। फ्रेग्रेंस उसमें ज़रूर डाली जाती है प्रिजर्वेटिव ज़रूर डाला जाता है सोडियम लॉरिल सल्फेट ज़रूर डाला जाता है। हमारे पेस्ट तक में सोडियम लॉरिल सल्फेट होता है, जो हमारे लिए बहुत नुकसान करता है डीके करता है। और वो किस लिए डाला जाता है? सिर्फ़ झाग बने, इसलिए डाला जाता है, और वो कम्प्लीटली केमिकल है। पैराबीन आजकल बहुत जगह आप प्रोडक्ट्स आने लगे हैं पैराबीन फ्री उसके बाद भी वो यूज़ करने लायक नहीं है। पैराबीन को इसलिए बैन कर दिया गया है क्योंकि उससे ब्रेस्ट कैंसर और दुनिया भर के और पता नहीं कौन कौन से कैंसर तक होने लगे हैं, इसलिए पैराबीन को बैन कर दिया गया है। बहुत सी जगह जो हर्बल प्रोडक्ट्स आ रहे हैं उनमें पैराबीन फ्री कहा जा रहा है उन्हें। लेकिन मैं यही बोलूँगी, अगर वो फिफ्टी परसेंट आपको नुकसान कर रहे हैं, हंड्रेड परसेंट केमिकल प्रोडक्ट, तो वो सिर्फ़ थर्टी परसेंट नुकसान कर रहे हैं herbal product. It's not like that कि वो आपके लिए सेफ़ है, क्योंकि उनको प्रिजर्व करने के लिए जो उसमें सामान डाला जा रहा है that is harmful for us and environment also. ये सोचिए कि अगर एक litre bio enzyme thousand litre of water को ट्रीट करता है, प्योरीफाई करता है, तो एक litre Harpic 46 lakh water litre water को कंटेमिनेट कर देता है। हमें लगता है कि हम एक ही तो बॉटल यूज़ कर रहे हैं, लेकिन वो कितना हमारे एनवायरनमेंट को खराब करता है। और हमारे शैम्पू भी वही काम करते हैं, हमारे बॉडी वॉश भी वही काम करते हैं, हमारे फेस वॉश भी वही काम करते हैं, because it's not generated by the nature. ये मैन मेड है, तो इसलिए वो केमिकल उसमें रखने पड़ते हैं, उसको बनाना पड़ता है, जिसकी वजह से वो हमारी स्किन के लिए और एनवायरनमेंट के लिए सूटेबल नहीं है।
ये देखिए, ये पिक्चर है जब मेरे स्किन पे एलर्जी थी बहुत ज़्यादा। ये फ़र्स्ट पिक्चर में ये तब की एलर्जी है जब मेरी 90 परसेंट ठीक हो चुकी थी। तो आप सोच सकते हैं कि एक स्किन एलर्जी के साथ मैं कितना बेयर करती थी स्किन को। मैं 100 परसेंट ग्लव्स में रहती थी, वाटर की एक बूंद भी टच हो जाए तो मेरे रैशेज आ जाते थे, स्किन बहुत खराब और डैमेज हो जाती थी। तो मुझे किसी ने बताया कि आपकी जो ये प्रॉब्लम है ये हार्ड वाटर की वजह से है, वहाँ पर हार्ड वाटर आता था सऊदी अरब में। तो first I use to start with mineral water, but it was not a solution. How much mineral water you will use for the skin, for the hair, for household work, how much water you will use. So I have started using gloves. 24/7 I'm starting using gloves and gloves all the time, gloves, even by eating, whenever I'm eating, then putting on glove, whenever I'm cooking, putting on gloves all the time. मतलब it's like a, मैं ऐसे बन चुकी थी ग्लव्स के अंदर कि ऐसा लगता था कि मैं कभी फ्री हो पाऊँगी नहीं हो पाऊँगी। हंड्रेड ग्लव्स का पैकेट मेरा एक मंथ में खत्म हो जाता था और मैं इतना परेशान हो गई थी कि मैं किस तरीके से उसको करूँ और किस तरीके से इससे मुक्ति पाऊँ। तो मैंने जैसे जैसे बायो एंजाइम बनाए तो मुझे यही पता था कि ये क्लीनिंग के लिए बहुत अच्छा है। तो मैंने सोचा कि चलो इसे क्लीनिंग करते हैं। तो जब मैं उसे क्लीनिंग करती थी तो मेरी स्किन सॉफ्ट हो जाती थी, बहुत सॉफ्ट हो जाती थी। मैं कही तो बहुत अच्छा लग रहा है कि स्किन सॉफ्ट हो जाती है और इसमें कुछ हार्मफुल तो है नहीं, तो मैं इसको अपनी स्किन पे इस्तेमाल करके देख सकती हूँ। तो पहले मैंने इसको डाइल्यूट फॉर्म में यूज किया, ओनली थर्टी परसेंट मैंने इसको लिया था, सिर्फ थर्टी परसेंट, और बाकी सेवेंटी परसेंट मैंने वाटर लिया था और एक बॉटल में भर के मैं सिर्फ हैंड वॉश यूज करती थी इसका। उसका ये फर्क हुआ कि ये जो एलर्जी आप देख रहे हैं ऊपर पिक्चर में, ये वंस इन अ मंथ आती थी, सिर्फ थर्टी परसेंट बायो एंजाइम यूज करने से, क्योंकि मैं बाकी प्रोडक्ट तो केमिकल ही यूज कर रही थी, मेरा shampoo, body wash, face wash, वो सब केमिकल ही यूज कर रही थी। और भगवान की मतलब अगर मैं जो है गलती से सर्फ अगर टच कर जाती थी <laughs> तो बस फिर तो डॉक्टर के पास ही जाना पड़ता था, मेरी इतनी स्किन खराब हो जाती थी एक ही दिन में। <laughs> उसमें से पस पड़ जाता था, ब्लड आने लगता था, कुछ भी काम करती थी तो लगता था, बट वाज हॉरेबल कंडीशन, मेरे हैंड की हॉरेबल कंडीशन थी उस वक्त। फिर मैंने सोचा कि मैं इसको हंड्रेड परसेंट बायो एंजाइम से बनाती हूँ, तो मैंने उसमें कुछ ऐड नहीं किया, मैंने सिर्फ बायो एंजाइम लिया, नीम का खासकर, क्योंकि नीम बहुत अच्छा होता है, एंटीबैक्टीरियल होता है, और मैंने सिट्रस एंजाइम उसमें ऐड किया। फिर उसके बाद मैंने उसका जो है हैंड वॉश बनाया और रिजल्ट आप देख सकते हैं, मेरी स्किन एक वीक में कितना फर्क आ गया। मेरे पास इसका वीडियो भी है जो मैं अभी आपको दिखाऊँगी।
वीडियो इसका, कि उसके बाद स्किन में कितना फ़र्क आ गया और मुझे ऑलमोस्ट वहाँ मैं अभी शिफ्ट हुई हूँ सऊदी अरब से कुछ एक महीना पहले, मेरे पास कोई ग्लव्स नहीं थे, कोई मैं ग्लव्स इस्तेमाल नहीं करती थी, वो कम्प्लीटली जा चुके थे मेरी लाइफ से। तो इतना ड्रास्टिक चेंज मेरी लाइफ ने बायो एंजाइम ने किया है। ये इसमें वीडियो में इतना अच्छे से दिख नहीं पा रही है। अभी मैं आपके अब सामने दिखाऊँगी, मैं इस पे टर्मरिक एंजाइम जो हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, एंटीबैक्टीरियल होता है, एंटी फंगल होता है, वो मैं इस पे एप्लीकेशन करके एक दिन में इसको काफी मैंने नॉर्मल कर लिया था इस स्किन को। ये इतनी ज्यादा डैमेज रहती थी कि मेरे लिए कुछ भी काम करना बहुत मुश्किल हो जाता था। जैसे ही मैंने इसमें टर्मरिक एंजाइम का एप्लीकेशन किया, इसमें से जो पस था वो अपने आप बाहर आना शुरू हो गया। सो जो उसने इतना अच्छा काम किया बायो एंजाइम के अंदर, जो गुड बैक्टीरिया होते हैं वो हमारी स्किन पे बहुत अच्छे से काम करते हैं और उसको देखो कैसे कितने अच्छे से उसने रिपेयर कर दिया विद इन अ वन डे। ये एक दो दिन बाद का वीडियो है। तो इसमें पूरी तरीके से जो दाने थे, जो रैशेस थे, वो पूरी तरीके से गायब हो गए, स्किन बिल्कुल नॉर्मल हो गई। लेकिन क्या होता है, हम आज के एनवायरनमेंट में रहते हैं, हमारे पास सारे प्रोडक्ट्स केमिकल फ्री नहीं हैं। तो जैसे ही मैंने उसको बायो एंजाइम से ठीक करती थी, वापस किसी केमिकल को टच करती थी, फिर वो वापस आ जाता था। तो फिर मैंने एक मोटो बनाया कि मैं अपने सारी घर की चीजें केमिकल फ्री करूँगी। इससे समझ में आया मुझे कि आपकी बॉडी पर किस तरीके से बायो एंजाइम फायदा करता है और केमिकल किस तरीके से हार्म करता है हमारी स्किन को। ये देखिए मेरा ग्लव्स का डब्बा इतना सारा बचा हुआ रह गया था, जो मैंने थोड़ा सा वीडियो में लिया इसको। ये पूरी मेरी स्किन, ये करंट मेरी स्किन है, ये कम्प्लीटली हील हो चुकी है और मुझे ग्लव्स छोड़े भी ऑलमोस्ट फिफ्टीन मंथ्स हो चुके हैं। और इसने बहुत समय नहीं लगाया बायो एंजाइम ने इसको रिपेयर करने में, इसने with in a month completely उसको क्योर कर दिया उस प्रॉब्लम को मेरी।
उसके जो गुड बैक्टीरिया थे उसने बहुत अच्छे से स्किन पे काम किया और अपनी एक अच्छी लेयरिंग डाल दी कि वो जो मेरी स्किन ड्राई रहती थी वो बहुत सॉफ्ट होने लगी। मुझे कभी नहीं लगता था कि मैं वापस मेरी वो स्किन सॉफ्ट हो पाएगी, क्योंकि जैसे जैसे हम एजिंग की तरफ जाते हैं तो हमको लगता है कि अब हमें एजिंग आ गई, अब हमारी स्किन ड्राई हो गई तो हमें ऐसे ही जीना पड़ेगा, ऐसे ही उसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। नहीं, अगर आप बायो एंजाइम बनाएँगे और उसके स्किन प्रोडक्ट यूज करेंगे तो आप ten years twenty years younger होते चले जाएँगे, आपकी स्किन बहुत अच्छी चली होती चली जाएगी और प्लस आप हेल्दी भी होंगे। और साथ में हमारे जब वो हम यूज करेंगे और जाएगा आगे उसमें, तो उसके बाद उसका बहुत ज्यादा बेनिफिट हमारे एनवायरनमेंट को मिलेगा। वाटर प्यूरिफाई होगा, अर्थ प्यूरिफिकेशन होगा और प्लस एयर प्यूरिफिकेशन होगा। तो ये इतना ज्यादा बायो एंजाइम फायदा करता है। ये जितने भी एंजाइम्स हैं, ये देखिए मेरे पास सब रखे हुए हैं इधर, इन सब का हमने मेजरमेंट किया था पीएच लेवल। ये जितने भी एंजाइम्स है, रीठा, ये इसका सबका पीएच लेवल हमने मेजर किया था पीएच स्केल से। तो इतना अच्छा लगा देखकर कि वाकई में हमारी स्किन के लिए कितने अच्छे हैं। ये देखिए जहां भी मैं मेजर कर रही हूँ सबका four five six, four five six, इसके बीच ही जितने भी एंजाइम्स थे सबका मेजरमेंट आ रहा था, जो हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा रहता है, मतलब perfect, it is almost perfect. ये रोज एंजाइम है और पोमेग्रेनेट एंजाइम है, नीम, नीम का मुझे बहुत अच्छा लगा, उसका परफेक्ट लेवल आया फाइव, फाइव टू सिक्स के बीच, क्योंकि हमारी स्किन जिनकी सेंसिटिव होती है, जिनको रैशेस बहुत जल्दी हो जाते हैं, जो जल्दी से कोई क्रीम इस्तेमाल नहीं कर सकते मार्केट की, समझ में नहीं आता कि उनकी स्किन किसी पर रिएक्ट ही नहीं करती है, हमेशा ड्राई और डल रहती है, उनको मैक्सिमम टाइम नीम एंजाइम का, क्योंकि वो एक तो एंटीबैक्टीरियल होता है, प्लस उसके साइड इफेक्ट्स हैं ही नहीं, बाकी भी किसी के साइड इफेक्ट्स नहीं है, क्योंकि मैं सभी को इस्तेमाल कर रही हूँ Skin केयर में, लेकिन नीम स्टार्टिंग में आप यूज कर सकते हैं एज अ, अगर आपको अप्लाई करना है कि हाँ भाई हम अगर बनाना चाहें तो एक नीम और एक टर्मरिक, ये दोनों बहुत अच्छे हैं हमारी स्किन के लिए।
ये देखिए हमने कुछ मार्केट के सोप किए थे और उसका है पीएच लेवल सबका वही इलेवन, किसी का नाइन, किसी का टेन, वो सब आ रहा था। ये मेरा पुराना फेस वॉश है जिसका पीएच लेवल मैंने देखा तो नौ दस के बीच आ रहा था, तो मैं शॉकिंग हो गई, तो मैं इसके यूज करती थी दो साल पहले और मेरी स्किन डैमेज होती जा रही थी बहुत ज्यादा, इसकी वजह से वो ग्लोनेस उसमें खत्म होती चली जा रही थी।
सभी काफ़ी सारे सवाल चैट पे आ गए, लेकिन हम सेशन के अंत में सारे सवाल लेंगे, सभी बने रहे।
हाँ। हाँ। ये एज ए टोनर भी काम करता है। ये जितने भी हैं इसको आप तो नोट डाउन कर सकते हैं इन रेसिपीज को, या फिर आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि आपको बाद में दिक्कत नहीं आए कि मैं कैसे करना है। बहुत से जो पेन पेंसिल लेके नहीं बैठे हैं तो वो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो हम अपनी जो हमारी सेंसिटिव स्किन है उसके लिए हम नीम का एंजाइम यूज करें, नीम है और टर्मरिक, स्टार्टिंग उसी से करें जिनकी एक्सट्रीम सेंसिटिव है कि कुछ भी लगाते हैं या तो ड्राइनेस आ जाती है या डलनेस आ जाती है या उनको डर लगता है कि दाने ना आ जाएं, मतलब it can be very very good for dry skin, specially neem enzyme and turmeric enzyme both are very very optimum for dry skin and sensitive skin. तो आप इनको बना सकते हैं, नीम एंजाइम को बना सकते हैं, हल्दी एंजाइम को बना सकते हैं, रोज एंजाइम को भी आप बना सकते हैं कि it's very good for skin, but I would suggest only neem and turmeric. तो आपको इसको टोनर को बनाने के लिए क्या करना है, कुछ नहीं करना है। आपने जब बायो एंजाइम बना लिया उसको आप फिल्टर कर लीजिए, एक अपनी स्प्रे बॉटल में आप भर के रख लीजिए। बॉटल है नीम की, जिसे सोचिए इसमें से इतना ही बचा है, <laughs> खत्म हो चुका है पूरा यूज कर करके, इतना ज्यादा इसका डेली मैं इस्तेमाल करती हूँ स्किन को रिपेयर करने के लिए। तो आप इसको एक स्प्रे बॉटल में भर के रख लीजिए। आप अगर फ्रेग्रेंस के लिए चाहें तो इसमें रोज वाटर मिला सकते हैं, थोड़ा सा ट्वेंटी परसेंट रोज वाटर मिला सकते हैं, बाकी एटी परसेंट आप नीम एंजाइम ले सकते हैं। मैं इसमें कुछ भी फ्रेग्रेंस ऐड नहीं करती हूँ, पर्सनल लेवल पे मैं कोई फ्रेग्रेंस, आर्टिफिशियल कोई भी फ्रेग्रेंस है, भले वो कितनी ही नेचुरल हो, मैं उसको ऐड नहीं करती हूँ। मैं सिर्फ डायरेक्ट उसको एप्लीकेशन देखना चाहती हूँ कि मेरी स्किन पे वो कैसे वर्क करता है। तो उसने वो बहुत अच्छे से काम करा। डेली आप क्या करिए, उसको डिप करिए कॉटन में, रात को सोने से पहले अपना एक बार फेस धोइए अच्छे से और उसको रब करके सो जाइए। आपको उसके बाद अपना फेस वॉश नहीं करना है। सेम आप सुबह नहाने के बाद भी यही कर सकते हैं कि कॉटन में उसको डिप किया और फेस पे अच्छे से उसको क्लीन किया, जैसे हम क्लीन करते हैं, पोर्स को क्लीन करते हैं, स्किन को क्लीन करते हैं, फिर उसके बाद आपने उसको यूज किया। और आपको उसके बाद फेस वॉश नहीं करना है क्योंकि वो धीरे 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 आपकी स्किन नॉर्मल हो जाएगी उसके बाद।
और इसमें कोई चिपचिपाहट नहीं है। बहुत से लोगों के क्वेश्चंस होंगे कि जैगरी है तो कोई चिपचिपा होएगा स्किन पे। No, there is no stickiness, क्योंकि जैगरी इतना है, आपके वन लीटर वाटर में इतना सा जैगरी है, तो वो उतना काम नहीं करता है। वो सिर्फ खाना है, जो उसमें बैक्टीरिया है उनका सिर्फ वो फूड है जैगरी, और वो उसके लिए बहुत जरूरी है। अदरवाइज वो काम मतलब उसको बनाना मुश्किल हो जाता है। सेकेंड जो रेसिपी है वो है उपटन की। उपटन के लिए आप, मैंने सबसे अच्छा ये देखा है कि आप उपटन का एक पैक बना के रख लीजिए एक अपने कंटेनर के अंदर, जिसमें आप बेसन ले सकते हैं, क्योंकि बेसन सबसे अच्छा क्लीनर है। बेस्ट क्लीनर इज बेसन। एक राइस फ्लोर, राइस फ्लोर क्या करता है, हमारे स्क्रबिंग का बहुत अच्छा काम करता है। हमें कुछ स्क्रब चाहिए, so we can add rice flour, little bit हम उसमें टर्मरिक डाल सकते हैं, और लेकिन हमें उसमें बायो एंजाइम तब डालना है जब हम यूज करना है, उसको पेस्ट पहले बनाकर नहीं रखना है, क्योंकि ये चीजें क्या है, बेसन फर्मेंटिंग प्रॉपर्टीज लेकर आता है, क्योंकि ग्राम फ्लोर जो है that has fermenting properties. So if you add bio enzyme before application, मतलब बिफोर वन डे और two day, so it will get fermented. So whenever you apply, just add bioenzyme before five minutes, ten minutes, that is okay. And just let it, मतलब उसको फूलने दीजिए आटे को, और फिर उसके बाद आप अपनी स्किन पे एप्लीकेशन करिए, तो ये आपका एक बहुत अच्छा स्किन उपटन का काम करता है। इसमें आप चाहें जो आप डालना चाहें वो डाल सकते हैं, रोज पाउडर डालना चाहें वो डाल सकते हैं, चंदन पाउडर डालना चाहें फ्रेग्रेंस के लिए, ये ज्यादा मतलब आर्टिफिशियल इसेंशियल ऑयल की जगह आप रोज पाउडर, सैंडलवुड पाउडर, और मुझे सबसे अच्छी जो खुशबू आती है वो रोज पाउडर की आती है, और जो इलायची बच जाती है हमारे घर में, हम उसका छिलका फेंक देते हैं, वो किसी काम नहीं आता है, तो हम चाय में डालते हैं या किसी डब्बे में डाल देते हैं कि वो बाद में इस्तेमाल कर लेंगे, लेकिन उसके बहुत यूजेस समझ में नहीं आते हैं। उसको आप कलेक्ट करके रखिए एक बॉटल में, उसका पाउडर आपने स्क्रब में डालिए, एक तो वो बहुत अच्छी फ्रेग्रेंस देगा और साथ के साथ आपकी स्किन को बहुत अच्छे बेनिफिट्स भी देगा। तो आप बहुत सारी चीजें ऐसे अपने उपटन में आप ऐड कर सकते हैं, लेकिन bio enzyme you have to add on only before ten minutes. अपने बाथरूम में आप रख सकते हैं एक कंटेनर में आपका उपटन और एक कंटेनर में आपका बायो एंजाइम, एक बाउल रखिए, गए आपने मिक्स किया और उससे जो है आपका उपटन हो गया, आपकी स्क्रबिंग हो गई बहुत अच्छे से। तो ये भी नहीं है कि मुझे दौड़ने जाना है, अब मैं चली गई हूँ या चला गया हूँ नहाने, अब मैं कैसे लेकर आऊँ। तो इस तरीके से आप इजी गोइंग करके रख सकते हैं।
एक काम आप और भी कर सकते हैं, इसमें मेंशन नहीं है, आप रीठा एंजाइम भी डाल सकते हैं बायो एंजाइम की जगह। नॉर्मल बायो एंजाइम की जगह आपको थोड़ा सा फ्रॉथ अगर चाहिए तो आप रीठा एंजाइम भी डाल सकते हैं। और जिनकी स्किन सेंसिटिव है वो नीम एंजाइम डालें, जिनकी स्किन नॉर्मल है वो कोई भी एंजाइम आपका यूज़ कर सकते हैं, सिट्रस कर सकते हैं, और साथ में रीठा एंजाइम भी आप यूज़ कर सकते हैं, वो बहुत अच्छा आपकी स्किन को रिज़ल्ट देगा। है फेस वॉश की रेसिपी। इसमें देखिए मैंने अलग अलग टाइप के एंजाइम्स डाले हैं, जिसमें रीठा एंजाइम है, orange enzyme, neem enzyme, rose bio enzyme, turmeric enzyme, और जितना भी आप बायो एंजाइम ले रहे हैं उसमें थर्टी परसेंट या फोर्टी परसेंट आप अपना रीठा एंजाइम ज़रूर ऐड करें, चाहे वो फेस के लिए ले रहे हैं, चाहे वो आप बॉडी वॉश के लिए ले रहे हैं, उसमें रीठा एंजाइम ज़रूर ऐड करें ताकि वो एक क्लीनिंग एजेंट बने, क्योंकि एंटीबैक्टीरियल भी होता है रीठा, प्लस क्लीनर बहुत अच्छा होता है, प्लस उसको यूज करने के बाद जो स्किन लव करती है ना, सॉफ्टेस्ट जो स्किन में आती है, वो रीठा वो सब प्रॉपर्टीज देता है। तो रीठा जिनके पास नहीं है, चलो उसकी रेसिपी हम बाद में बताएँगे, जिनके पास रीठा एंजाइम नहीं है, बहुत से लोग क्योंकि फॉरेन कंट्रीज में रहते हैं तो रीठा उनके पास अवेलेबल नहीं होता है, तो सेकंड रेसिपी हम उसकी देंगे। लेकिन जिनके पास रीठा है वो रीठा एंजाइम उसमें जरूर ऐड करें। और जितना हम टोटल मेजरमेंट लेंगे, जो हमारा टोटल मेजरमेंट रहेगा बायो एंजाइम का, उसका फाइव परसेंट हमको मेथी पाउडर उसमें डालना है, सिर्फ फाइव परसेंट उसको थिकन करने के लिए, क्योंकि हम एक बॉटल में बायो एंजाइम भरेंगे और उसको बॉडी पे डालेंगे तो वो एकदम ड्रेन हो जाएगा, एकदम निकल जाएगा, वो रुकेगा नहीं आपकी स्किन पे। पर हमें अपनी स्किन पे उसको रोकना है ताकि वो काम करे, वहाँ पर जो उसमें माइक्रोब्स हैं वो स्किन पे काम करें। तो इसलिए आप उसमें फाइव परसेंट मेथी पाउडर डालें। बस ध्यान ये रहे आपका मेथी पाउडर बहुत फाइन हो, वो थोड़ा सा भी मोटा नहीं होना चाहिए, बहुत फाइन होना चाहिए। फिर वो उसमें एक नेचुरल फ्रॉथ भी आएगा, एक नेचुरल थिकनेस भी आएगी, वो थिकनर का काम करेगा। मेजरमेंट आपको ये लेना, थोड़ा सा कम ज्यादा आपको कर सकते।
सीवी इस इस फेस वॉश का सेल्फ लाइफ क्या है?
हाँ, इसका शेल्फ लाइफ जो है वन मंथ के अराउंड समझ लीजिए, और अकॉर्डिंग टू वेदर आप इसको आप बना के रखेंगे तो आराम से आपका वन मंथ निकल जाएगा। कई बार टू मंथ्स भी निकल जाते हैं। जैसे जब हम लोग वहाँ रहते हैं तो वहाँ हर समय घर में एसी होता है, तो ना ह्यूमिडिटी अटैक करती है, बाहर का कोई भी वेदर अटैक नहीं कर रहा होता है प्रोडक्ट को, तो शेल्फ लाइफ तीन तीन महीने भी हो जाती है। तो it's according to weather. Humidity बहुत ज्यादा है, बहुत गर्मी है पड़ रही है, तो मे बी फिफ्टीन डेज भी चले वो। तो ये अकॉर्डिंग टू,
और सीवी अगर अगर इनमें से कोई अगर स्किप करना चाहे तो स्किप कर सकते हैं।
हाँ जी,
यस
इसमें से अगर कोई भी एंजाइम आपके पास नहीं है अवेलेबल तो वो आप स्किप कर सकते हैं। सिर्फ़ ऑरेंज का भी बना सकते हैं, सिर्फ़ नीम का भी बना सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल है। उसमें सिर्फ़ फाइव परसेंट मेथी पाउडर डालिए। आप मेथी पाउडर कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन हाँ आपको जो है उसको जब भी आप डालेंगे, उसके बाद आपको ब्लेंडर से उसको मिक्स करना पड़ेगा, क्योंकि वो हैंड से वो मिक्सिंग नहीं आती है। फिर आप उसको हैंड से मिक्स करेंगे, फिर उसको स्ट्रेन करेंगे that will not give proper result proper thickness so you have to blend with hand blender और इन मिक्सी कोई आपको इलेक्ट्रिक कुछ यूज़ करना पड़ेगा, जिसके बाद उसमें प्रॉपर बॉडी वॉश वाला उसका टेक्सचर आएगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि मेथी पाउडर एड ऑन करने से वो और स्मूथ हो जाता है हमारी स्किन के लिए। मेथी के बहुत बेनिफिट्स हैं स्किन के लिए तो वो हमारी स्किन के लिए और ज़्यादा बेनिफिशियल हो जाता है। ये है रेसिपी नंबर टू इसमें आप जो लोग बाहर रहते हैं या इंडिया में भी रहते हैं जिनके पास रीठा एंजाइम अवेलेबल नहीं है एट प्रेजेंट तो वो लोग इस तरीके से भी बना सकते हैं उसमें। उसमें रीठा एंजाइम ऐड नहीं करें, कोई भी एक सिट्रस एंजाइम ले लें या कोई भी एंटीबैक्टीरियल एंजाइम ले लें, उसके बाद उसमें फाइव परसेंट मेथी पाउडर डालें और उसको ब्लेंड कर लें। अगर आपकी स्किन एक्सट्रीम लेवल की ड्राई है तो थोड़ा सा आप ऑप्शनल उसमें ऑयल ऐड कर सकते हैं, जो भी आपकी स्किन को सूट करे। कोकोनट ऑयल एक ऐसा ऑयल है जो हर एक की स्किन पे सूट करता है जनरली तो आप थोड़ा सा उसमें वन स्पून के आसपास उसमें ऐड कर सकते हैं तो वो और ज़्यादा माइल्ड हो जाएगा आपकी स्किन के लिए। और मैं सही में बताती हूँ कि ये फेस वॉश है, ये बॉडी वॉश है, इन सब का मैं टेन इयर्स से लेके, मेरी बेटियाँ नाइन इयर्स की हैं और सेवेंटी प्लस लेडीज़ पे सब पे एक्सपेरिमेंट कर चुकी हूँ। ड्राई स्किन से लेके ऑयली स्किन के भी जो लोग हैं, उन सब पे एक्सपेरिमेंट कर चुकी हूँ। सबकी स्किन ने सेम ही रिज़ल्ट दिया है। I love that I love that I love that
सिवी किसी का सवाल है कि जैसे हल्दी का जब बनाएँगे उसके लिए फ्रेश हल्दी चाहिए। और आई थिंक ये विंटर्स में ही अवेलेबल है तो अभी सही समय है बनाने का।
हाँ जी। यस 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 इस समय ही आप हल्दी का एंजाइम बनाना है और आपका आंवला गूसबेरी जिसको बोलते हैं, कि यही टाइम है कि आप उसका एंजाइम बना के रख सकते हैं, फिर उसका सीजन निकल जाता है तो फिर आप बना के नहीं रख सकते हैं।
यस हम्म।
बॉडी वॉश की भी सेम रेसिपी है।
कि वही आप एंजाइम लें कोई भी और उसमें आप मेथी पाउडर डालें फाइव परसेंट और ऑयल आपका ऑप्शनल। बच्चे जैसे बच्चों की स्किन पे भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे मेरे किड्स नाइन इयर्स ओल्ड हैं और आ, मेरी भाभी की बेटी थ्री इयर्स ओल्ड है तो वो लोग भी और मेरी बहन की बेटी भी थ्री इयर्स ओल्ड है तो वो लोग भी इस्तेमाल करते हैं। तो कह रहे बहुत अच्छे उसके रिज़ल्ट आते हैं बच्चों की स्किन पे क्योंकि बच्चों की स्किन बहुत सॉफ्ट होती है। उसमें हम मार्केट में कोई भी प्रोडक्ट लेने जाते हैं तो उसमें मेंशन होता है no chemical no artificial colour paraben free ये सब उसमें मेंशन होता है। लेकिन उसके बाद भी वो उतने अच्छे नहीं है हमारे बच्चों के लिए। क्योंकि ऐसा कहा गया है कि जो हम खाते हैं, हमें जो नेचर ने दिया है, हम उसको अगर अपनी स्किन पे एप्लीकेबल करते हैं सो वो सबसे अच्छा होता है, वो उसको समझती है, वो उस पर रिएक्ट करती है। पर अगर हम कुछ ऐसा लेकर आते हैं जो मैन मेड है, जिसकी हमारी स्किन जो हमें नेचर से नहीं मिला है तो वो हमारी स्किन उसको समझ नहीं पाती है, उस पर रिएक्शन नहीं दे पाती है। कई बार वो अच्छी हो जाती है, कई बार सडनली डाउन हो जाती है। तो यही रीजन है कि हम चेंज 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 एक कोई भी बॉडी वॉश या सोप हमें आज सूट कर रहा होता है आफ्टर वन और टू मंथ वो सूट नहीं कर रहा होता है। उसका रिज़ल्ट नहीं मिल रहा होता है। लेकिन ये जो हमें नेचर ने दिया है, उसका रिज़ल्ट हमें कंसिस्ट रहेगा। हमें मिलता ही रहेगा, मिलता ही रहेगा, मिलता ही रहेगा। हाँ अगर कुछ लोगों के पास एंजाइम कम है तो वो उसमें वाटर डाइल्यूशन भी कर सकते हैं, लेकिन मैं प्रेफर करूँगी कि आप हंड्रेड परसेंट एंजाइम ही लें। उसका रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा अच्छा है, जैसे मैंने आपको बताया था कि मेरे रैशेस थर्टी परसेंट से नाइन्टी परसेंट कम हुए थे, पर जब मैंने हंड्रेड परसेंट लिया तो उसने प्लस बेनिफिट दिए स्किन पर मेरे। तो इसलिए आप जब भी प्रोडक्ट बनाएँ, अपना बॉडी वॉश या फेस वॉश बनाएँ, उसमें हंड्रेड परसेंट एंजाइम लें। उसमें मिक्सिंग ना करें। आप चाहें ऑयल डाल सकते हैं थोड़ा सा, मेथी पाउडर डाल सकते हैं। एंजाइम की वैरायटी आप चेंज कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू स्किन। जो स्किन के लिए अच्छा है, आप उसका एक पर्टिकुलर एंजाइम बना के रख सकते हैं। और जो हेयर के लिए अच्छा है, उसके लिए पर्टिकुलर एक एंजाइम बना के रख सकते हैं। आपको पता ही है स्किन के लिए कौन कौन से फ्रूट्स और वेजिटेबल्स अच्छे हैं। एवरीवन नोज़ हमारे हेयर के लिए कौन से फ्रूट्स, वो कौन सी चीज़ें अच्छी होती हैं, कौन सी लीव्स अच्छी होती हैं। तो you can make a separate enzyme for skin and for hair also.
सीवी इस वाले में तो झाग नहीं बनेगा जो लास्ट तुमने बताया बॉडी वॉश में।
हाँ ये उन लोगों के लिए जिनके पास रीठा एंजाइम नहीं है,
रीठा नहीं, ओके।
जिनके पास रीठा एंजाइम नहीं है, ये उन लोगों के लिए। लेकिन अगर
नहीं तो यहाँ तो रीठा इजीली अवेलेबल है तो लोग डाल सकते हैं, हल्का झाग आएगा।
yes yes यस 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 डाल सकते हैं। इसलिए मैं बोलती हूँ लोगों को अपनी बाकी सामान कम करें, जब भी वो फॉरेन कंट्री से आते हैं <laughs> बाकी सामान कम करें, रीठा ले जाएँ, उसके सीड्स निकाल दें, रीठा के सीड्स निकाल दें, थोड़े से सीड्स ले जाएँ, आके अपने गार्डन में बोएँ और उसमें प्लांटेशन आए तो फिर आप अपने गार्डन में एक बड़ा सा ट्री उगा सकते हैं रीठा का।
ये सच में ये टिप्स तुम्हारा बहुत अच्छा था कि सीड्स को रिमूव कर दो।
हम्म।
तुरंत रीठा का वेट आधा हो जाएगा।
वेट उसका आधा नहीं वन फोर्थ रह जाएगा।
एक्सीलेंट हाँ यस खाली स्किन होने से।
यही सेम रेसिपी नंबर टू है बॉडी वॉश की, जिसमें वही एंजाइम रीठा एंजाइम के साथ बना रखा है। मेज़रमेंट आप कुछ भी ले सकते हैं। एंजाइम्स का कितना भी कम अकॉर्डिंग टू your uses आप कितना भी कम ज़्यादा ले सकते हैं। लेकिन सिर्फ़ उसमें मेथी पाउडर आपको फाइव परसेंट डालना है। अगर आप hundred M L approximately body wash के लिए ले रहे हैं एंजाइम सो आपको फाइव ग्राम मेथी पाउडर डालना है। तो ये आपका मेज़रमेंट हो गया। आपको वेइंग स्केल पे मेजर कर सकते हैं। Five gram even like one spoon समझ लीजिए।
किसी का सवाल है रीठा पाउडर I think रीठा पाउडर वर्क नहीं करेगा यहाँ एंजाइम चाहिए।
नहीं नहीं एंजाइम रीठा पाउडर थोड़ा सा आपको ड्राइनेस कर सकता है हार्शनेस कर सकता है।
हम्म
वो आपके वेसल क्लीनिंग के लिए बहुत अच्छा है।
हम्म।
रीठा पाउडर लेकिन स्किन पे उसका उतना अच्छा नहीं है। आपका रीठा पाउडर भी प्योर होना चाहिए, पहली बात। रीठा पाउडर अगर आपको डालना है तो आप अपने उपटन में ऐड कर सकते हैं। जो आपका उपटन है, उसमें थोड़ा सा रीठा पाउडर ऐड कर सकते हैं, लेकिन हमेशा ये याद रखिए कि रीठा पाउडर आपका फ्रेश होना चाहिए, मीन्स मिक्सिंग नहीं होनी चाहिए उसमें। मैंने एक रीठा पाउडर यहाँ से खरीदा था और मैंने उसमें देखा कि उसमें झाग ही नहीं हो रहे थे कुछ समय के बाद। और फिर जब मेरे सामने एक पर्सन ने किसी मैंने दूसरी शॉप से लिया, उन्होंने मेरे सामने पीस के दिया, उसका अलग ही रिज़ल्ट था। वो पूरा उसमें एक सेपोनेंट बन रहा था, पूरे उसमें झाग आ रहे थे यूज़ करने पे। आप अपने बॉडी वॉश में यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ड्राई स्किन वालों को मैं अभी फिर भी मना करूँगी कि ना यूज़ करें। ऑयली स्किन वाले फिर भी कर सकते हैं यूज़।
जिनके भी सवाल है वो सभी बने रहे हम सेशन के एंड में सारे सवाल के आंसर करेंगे।
ये देखिए, ये एक है जिसमें पूरा इन्होंने पीएच लेवल दे रखा है कि फ्रूट्स का क्या क्या पीएच लेवल होता है जब उनका बायो एंजाइम बनाया जाता है। और मैं जनरली आपको यही सजेस्ट करूँगी, जो आपके सीजनल फ्रूट आते हैं, जो आपके लोकल फ्रूट्स आते हैं, उनको परचेज करके उनसे बायो एंजाइम बनाइए। क्योंकि एक तो वो आपको सस्ते पड़ेंगे, एक वो ऐसा नहीं है कि कहीं से जो है लाए गए हैं और उसमें बहुत वो पुराने नहीं होंगे, फ्रेश फ्रूट्स होंगे, फ्रेश वेजिटेबल्स होंगी, तो आप हमेशा फ्रेश फ्रेश फ्रूट से ही जो है अपना एंजाइम बनाएँ। और लोकल, खासकर जो लोकल है, आपके सीजनल जो फ्रूट्स हैं उनसे आप अपना एंजाइम बनाएँ।
ये सब इसमें दे रखा है, ये सब अपना वो ले सकते, इसका मतलब स्क्रीनशॉट ले सकते हैं कि कौन कौन सा फ्रूट किसके लिए काम करता है, पोमेग्रेनेट किसके लिए, मतलब नेट हमारे पास है, हम सर्च कर सकते हैं कि हमारी स्किन के लिए कौन सा फ्रूट अच्छा है, उसका एंजाइम बनाइए। हमारे फेस के लिए सबसे बेस्ट पोटैटो क्या बोलते हैं, जैसे कैरेट बोलते हैं, उसका आप एंजाइम बना सकते हैं। नीम तो है ही best, neem and turmeric.
सीवी पाँच ऐसा इंजाइम बताओ जो आ, सब चीज में ऑलमोस्ट काम आ जाता है।
Neem and turmeric, नीम
अगर ज्यादा नहीं मैं
मैं बताती हूँ, पाँच एंजाइम ऐसे हैं जो ऑल ओवर काम आएँगे आपके। एक तो citrus enzyme, citrus enzyme with orange, not lemon, क्योंकि वो आपके सारे, आपके शैम्पू में भी काम आएगा, बॉडी वॉश, हेयर वॉश, सब जगह काम आएगा। And second is neem enzyme, as a antibacterial आप ऐड कर सकते हैं। थर्ड आप कर सकते हैं रोज एंजाइम। फोर्थ आप यूज कर, यूज कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं टर्मरिक एंजाइम। और फिफ्थ आप यूज कर सकते हैं एलोवेरा एंजाइम, जो स्किन के लिए खासकर आपके हेड टू टो कहीं भी यूज कर सकते हैं।
सीवी ने बहुत अच्छे से चैट पे लिख दिया सारे इंजाइम्स।
और किसी का कोई क्वेश्चन है तो पूछ सकता है।